सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? मैं आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हमें भाषा मणि यह बुक से पाठ तीसरा, आदर्श परिवार यह पाठ पढ़ना है। सबसे पहले आपको पृष्ठ संख्या निकालना है उन्नीस। यहाँ लिखिए कक्षा कार्य, यहाँ लिखिए तारीख और यहाँ लिखिए दिन। मैं अभी आपके सामने पाठ तीसरा आदर्श परिवार इस पाठ का पठन करूँगी। आपको ध्यानपूर्वक सुनना है और मेरे पीछे पीछे पाठ का पठन करना है। क्या आप रेडी हो? ओके। संयुक्त परिवार कैसे एक आदर्श परिवार बन जाता है, आइए पाठ पढ़कर जानें। गौरव का परिवार एक आदर्श परिवार है। यह एक संयुक्त परिवार है। इसमें गौरव के माता पिता, एक छोटी बहन, दादा दादी, चाचा चाची व उनके दो बच्चे हैं। गौरव के पिताजी इंजीनियर हैं। वे अपना कार्य पूरी ईमानदारी से करते हैं। उसके दादाजी व चाचा जी का अपना व्यवसाय है। सभी सदस्य मिलजुल कर रहते हैं। आपको पृष्ठ संख्या निकालना है बीस। गौरव की माँ का स्वभाव बहुत अच्छा है। उसके परिवार में सब सदस्य प्रेम से रहते हैं। सभी एक दूसरे की सहायता कर, करने के लिए तैयार रहते हैं। बच्चों को भी अच्छी शिक्षा प्राप्त होती है, अतः उनका कभी लड़ाई झगड़ा नहीं होता। संध्या समय गौरव और उसके भाई बहन दादाजी के साथ उद्यान में खेलने जाते हैं। प्रातःकाल दादाजी सब बच्चों को सैर के लिए भी लेकर जाते हैं। गौरव की दादी जी, चाची जी व माता जी रसोई घर का कार्य करती है। वे सब मिलकर स्वादिष्ट और पौष्टिक भोजन बनाती है। फिर सब घर की सफ़ाई करते हैं। सभी बच्चों की पढ़ाई का पूरा ध्यान पूरा पूरा ध्यान रखा जाता है। पूरा दिन खुशी से बीत जाता है। रात को भोजन करने के पश्चात दादा दादी सब बच्चों को अच्छी अच्छी शिक्षाप्रद कहानियाँ सुनाते हैं। दादी जी उन्हें अपने जीवन के ऐसे ऐसे किस्से सुनाती है कि सब हँसते हँसते लोटपोट हो जाते हैं। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है इक्कीस।
गौरव के घर में सभी मुख्य त्योहारों पर उनके सगे संबंधी आते हैं। इससे घर में खुशियों का मेला सा लग जाता है। गौरव का परिवार बहुत भाग्यशाली है, क्योंकि परिवार के सभी सदस्य एक दूसरे का आदर करते हैं और आपस में प्रेम पूर्वक मिलजुल कर रहते हैं। इस तरह से आपको पाठ का पठन करना है। आपका गृह कार्य है पढ़ो। मिलते हैं अगले पीरियड में। तब तक बाय।